नमस्कार दोस्तों, मैं सुमन Chaudhary success plus academy platform पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुर्जर Pratihara dynasty के महानतम शासक सम्राट मिहिर भोज की जीवनी, उनके शासन और उनके इतिहास के बारे में। सम्राट मिहिर भोज जो कि गुर्जर Pratihara dynasty के एक शासक थे, नाम के साथ गुज्जर लगा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद भी उनकी जाति को लेकर एक डिबेट है। गुज्जर समुदाय और राजपूत समुदाय दोनों इस चीज़ के ऊपर कई बार भिड़ जाते हैं और ये क्लेम करते हैं कि मिहिर भोज उनके शासक थे। गुज्जर समुदाय ये क्लेम करता है कि मिहिर भोज एक गुज्जर सम्राट थे और राजपूत समुदाय ये क्लेम करता है कि वो एक राजपूत शासक थे। इतिहासकारों का इसके ऊपर क्या व्यू है उसकी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। साथ ही गुर्जर Pratihara dynasty का भी एक ओवरव्यू इस वीडियो में देखेंगे। हालांकि गुर्जर Pratihara dynasty का कंप्लीट इतिहास मैं आपको मेडाइवल हिस्ट्री में पढ़ा चुका हूँ। मेडाइवल हिस्ट्री की प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो आप देख सकते हैं। अभी हमारा फोकस रहेगा सम्राट मिहिर भोज के ऊपर। सम्राट मिहिर भोज को भोज फर्स्ट भी कहा जाता है। इनका जो शासनकाल था वो 836 से 885 के बीच में रहा, तो तकरीबन 50 साल, उनचास साल तक इन्होंने गुर्जर Pratihara dynasty के रूलर के तौर पे काम किया है, रूल किया है। और इनका जो शासन था वो एक बहुत बड़े क्षेत्र के ऊपर फैला हुआ था उत्तर भारत में। Multan जो कि आज के समय पाकिस्तान में है, Multan से लेके Bengal तक और Kashmir से लेके Karnataka तक इनका साम्राज्य फैला हुआ था। ये मैप में आप देखिए, गुर्जर Pratihara dynasty जब अपने जेनिथ पे थी, अपने पीक पे थी, तो कितना बड़ा इनका साम्राज्य था। तकरीबन 900 एडी के आसपास का ये मैप है जिसमें आपको दिखाया गया है कि सिंध तक, इधर Multan तक, ऊपर हिमालय तक, Kashmir तक और इधर Bengal तक फैला हुआ है और इधर नर्मदा रिवर तक फैला हुआ है। आज के समय इस क्षेत्र में आपको पता है कि कितने सारे स्टेट आते हैं भारत के। इसमें आपको गुजरात, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, Bengal, बिहार, ये सारे जो क्षेत्र हैं वो आपको नज़र आते हैं गुर्जर Pratihara dynasty के रूल में। तो काफ़ी बड़ा इनका साम्राज्य था। हालांकि ये मैप जो है over the period of time बदलता रहा है अलग अलग सम्राटों के अधीन, जब जब उन्होंने रूल किया उनकी भी हम बात करेंगे और वो मैप जो है उसकी भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन जो डिस्प्यूट है गुज्जर और राजपूत कम्युनिटी के बीच में इनकी जाति को लेकर, वो क्या कहता है, उसकी क्या चर्चा है, उसकी भी बात कर लेते हैं। 2021 में ये डिस्प्यूट जो है वो काफ़ी चर्चा में था, जब जो यूपी के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने एक मूर्ति का अनावरण किया था जो कि सम्राट मिहिर भोज की थी और उस मूर्ति के नाम के साथ गुर्जर सम्राट लिखा हुआ था। तो राजपूत कम्युनिटी ने इसका विरोध जताया था और कहा था कि वो एक गुज्जर सम्राट नहीं थे, वो एक राजपूत शासक थे, तो उनकी जाति के साथ और इतिहास के साथ छेड़छाड़ नहीं की जाए। उसके बाद गुज्जर कम्युनिटी भी सामने आ गई थी और दोनों कम्युनिटीज़ के बीच में काफ़ी डिबेट्स हुई, कई बहस हुई और कई जगहों पे दंगे फसाद भी हुए। तो उसमें क्या हुआ था, दोनों ही कम्युनिटी जो हैं राजपूत और गुज्जर, वो ये क्लेम कर रहे थे कि मिहिर भोज उनके शासक हैं। इतिहासकार इसके ऊपर बटे हुए हैं, दोनों के क्लेम्स को कोई, कोई किसी को सपोर्ट करता है, कोई किसी को सपोर्ट करता है।
गुज्जरों का ये कहना है कि जो अरब ट्रेवलर थे सुलेमान, जो कि इनके समय पे भारत में आए थे, उन्होंने इनको गुज्जर किंग कहा है, गुज्जर किंग इनको कहा है। और उन्होंने कहा कि ये उस समय जो है राजपूत तो जाति हुआ ही नहीं करती थी, उस समय तो क्षत्रिय क्लैन हुआ करता था और जाट, गुज्जर, राजपूत, अहीर, ये जो है मराठा, ये जो है सभी क्षत्रिय क्लैन से आते हैं। क्षत्रिय क्लैन आप जानते हैं कि जो पुराने जो वैदिक कल्चर के अंदर चार वर्ण होते थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, उसमें से एक क्षत्रिय है और क्षत्रिय जो है वो एक रूलिंग क्लास होती है। तो ये क्लेम करते हैं कि सारी ही ये जो जातियां हैं, जाट, गुज्जर, राजपूत, अहीर, मराठे, ये सभी जो हैं क्षत्रिय क्लैन से बिलोंग करते हैं। दूसरी तरफ है राजपूत, उनका ये मानना है और उनका ये कहना है कि ये जो समय है उस समय राजपूत एरा शुरू हो गया था और 700 से लेके 1200 के बीच में अगर आप इस क्षेत्र को देखें तो ये जो क्षेत्र है ये राजपूतों के द्वारा रूल किया जाता था और ये जो मिहिर भोज हैं वो प्रतिहार डायनेस्टी के थे। गुज्जर जो शब्द उनके नाम के साथ लगा हुआ है वो जाति को रिप्रेजेंट नहीं करता है, वो एक जियोग्राफिकल टर्म है और जियोग्राफिकल टर्म गुज्जर रहा है। आज उस क्षेत्र में जहाँ पे ये गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी मेनली थी उस क्षेत्र को आज गुजरात कहा जाता है। हालांकि कुछ क्षेत्र जो है राजस्थान में, शुरुआत उनकी राजस्थान में हुई, लेकिन गुज्जर, गुज्जर वाला जो क्षेत्र था जिसको गुज्जर राष्ट्र या गुज्जर देश कहा जाता था वो आज के समय गुजरात है। और इन्होंने कहा कि गुज्जर जो है वो जाति नहीं है यहाँ पे, वो एक एरिया को रिप्रेजेंट करते हैं। और इतिहासकार जो हैं कई जगह इस क्लेम को भी मानते हैं, स्वीकार करते हैं। इतिहासकारों का, स्पेशली वेस्टर्न हिस्टोरियंस का ये मानना है कि ये जो क्षेत्र है इसको गुज्जर राष्ट्र या गुज्जर देश कहा जाता था और ये जियोग्राफिकल टर्म था और इसीलिए इसका नाम जो है वो गुज्जर प्रतिहार डायनेस्टी पड़ा और प्रतिहार इनका सरनेम था, प्रतिहार इनका जो है जाति को रिप्रेजेंट करता है। वो प्रतिहार राजपूत थे या गुज्जर थे उसके ऊपर अभी भी डिबेट को आप कंटिन्यू कर सकते हैं। एक बात और है कि जो राजपूत शब्द है ये यूज में नहीं आता था 950 एडी से पहले और सम्राट मिहिर भोज का जो शासन है वो आप जानते हैं कि 836 से 885 के बीच में है। तो राजपूत शब्द का इस्तेमाल उस समय नहीं होता था, लेकिन राजपूतों के जो एंसेस्टर्स थे वो तो थे ही। तो इस क्लेम को वो उस तरह से देख सकते हैं कि प्री राजपूत शब्द जो उससे पहले जो उनके एंसेस्टर्स थे वो हैं। तो बहुत सारे इतिहासकारों ने बाद में इस चीज़ को कहा कि ये जो डिस्प्यूट है ये मीनिंगलेस है और इसका कोई अंत नहीं है, इसका कहीं पे भी आप जाके पूरी व्याख्या नहीं कर सकते, दोनों दोनों के क्लेम्स को आपको स्वीकार करना पड़ेगा। और अंततः पहले तो ये मामला जो है वो हाई कोर्ट तक पहुंच चुका था मध्य प्रदेश में, लेकिन बाद में दोनों कम्युनिटी के जो सीनियर लीडर्स हैं वो आए सामने और उन्होंने ये माना और इस चीज़ के ऊपर उन्होंने सहमति जताई कि राजपूत और गुज्जरों के जो एंसेस्टर्स हैं, उनके जो पूर्वज हैं वो सेम ही हैं, तो हमें इसके ऊपर लड़ाई नहीं लड़नी चाहिए, हम दोनों ही उसको अपना राजा बोल देते हैं। सम्राट मिहिर भोज राजपूतों के भी राजा हैं और गुज्जरों के भी राजा हैं। तो चलिए ये चीज़ तो अच्छी हुई कि दोनों संप्रदाय के बीच में एक समझौता हो गया। अब वो चीज़ जो है वो आगे उसके ऊपर डिस्प्यूट कंटिन्यू नहीं रहा और किस तरीके के ज़्यादा लड़ाई दंगे नहीं हुए।
अब थोड़ा गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के बारे में बात कर लेते हैं, उन्होंने किस तरह से शासन किया, कौन-कौन से उनके प्रोमिनेंट रूलर थे और क्या-क्या चीज़ें उनके दौर में हुई। तो गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी जो है वो मध्यकालीन भारत की एक हिंदू डायनेस्टी थी और इतिहासकारों का, ज़्यादातर इतिहासकारों का ये मानना है, कुछ के बीच में मतभेद है, लेकिन ये उनका ये मानना है कि प्रतिहार डायनेस्टी जो थी वो भारत में सेंट्रल एशिया से आई थी और सबसे पहले वो राजस्थान में सेटल हुई और उसके बाद उन्होंने रूल करना शुरू किया। और उनके एक एंसेस्टर थे लक्ष्मण, वो लक्ष्मण जो है वो अपने भाई के डोर कीपर के तौर पे काम करते थे, अपने भाई को एक तरह से प्रोटेक्ट करने के लिए उनके वो डोर कीपर थे एक तरह से। और इसीलिए ये जो प्रतिहार जो शब्द आया, उस प्रतिहार शब्द का मतलब संस्कृत भाषा में होता है डोरमैन, जो आपके डोर के ऊपर रहता है, आपको प्रोटेक्ट करता है, वो डोरमैन उस तरह से प्रतिहार डायनेस्टी है। और इनका जो शासन है, इनका जो मैप है वो भी आप देखेंगे तो ये भारत के यहाँ पे एक तरह से डोर पे थे, अगर अरेबियन सी के तरफ देखें तो, और अरबों की तरफ से देखें तो ये भारत के एक तरह से दरवाजे पे थे। भारत में अगर दस्तक लेनी है वेस्ट की तरफ से तो इधर से ही गुजरना पड़ेगा और गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी भी यहीं रूल करती थी। उस दौर का आप मैप देखिए, यहाँ पे आपको प्रतिहार डायनेस्टी दिखेगी, यहाँ पे आपको पाल डायनेस्टी दिखेगी, यहाँ पे आपको राष्ट्रकूट डायनेस्टी दिखेगी और इन तीनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट रहते थे, लड़ते रहते थे आपस में। यहाँ पे जो ए, आपका कन्नौज है उसके लिए लड़ते रहते थे, उसको कंट्रोल करने के लिए। तो इनका जो क्षेत्र है, इनका जो मैप है वो over the period of time बदलता रहा है। कभी प्रतिहार यहाँ तक रूल कर रहे थे, कभी राष्ट्रकूट यहाँ तक रूल कर रहे थे, कभी पाल यहाँ तक रूल कर रहे थे। तो इनका जो मैप है over the period of time बदलता रहा है और तकरीबन 200-300 सालों तक इन तीनों डायनेस्टीज के बीच में कन्नौज को कंट्रोल करने के लिए लड़ाइयाँ चलती रही हैं। ठीक है, उसकी हम अभी आगे बात भी करेंगे। इनका जो पहला रूलर माना जाता है जिसने गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी को फाउंड किया, उसका एस्टेब्लिशमेंट किया, वो माने जाते हैं हरिश्चंद्र। लेकिन हरीश हरिचंद्र जो हैं, हरिश्चंद्र नहीं हरिचंद्र, हरिचंद्र जो हैं वो एक इंडिपेंडेंट शासक नहीं थे, उनको एक फ्यूडल लॉर्ड की तरह ज़्यादा माना जाता है और वो किसी के अंडर काम कर रहे थे। इन्होंने साउथ वेस्ट राजस्थान जो जोधपुर वाला हिस्सा है वहाँ पे इन्होंने इस किंगडम की नींव रखी थी, लेकिन वो एक बड़े राजा नहीं थे, पूरी तरह से स्वायत्त नहीं थे, स्वतंत्र नहीं थे। और गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी जो प्रोमिनेंस में आई वो आई एट सेंचुरी के सेकंड क्वार्टर में, ठीक है, 750 के बाद तकरीबन, जब नागभट्ट फर्स्ट जो है राजा बनते हैं। और नागभट्ट फर्स्ट जब राजा बनते हैं उसके बाद उन्होंने अरबों को भी एक लंबे अरसे तक बैकफुट पे रखा। आप जानते हैं कि अरब इन्वेजन भारत में होने लग गए थे छठी सातवीं शताब्दी में, और सातवीं शताब्दी के बाद 712 का जो एक फेमस अटैक हुआ था मोहम्मद बिन कासिम का अरब इन्वेजन में, उस समय अरब्स जो हैं वो पहली बार जीते थे भारत के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के ऊपर।
और उसके बाद जो है ये डायनेस्टी पावरफुल हो गई और अरबों के जो अटैक्स हैं उनको इन्होंने काफ़ी लंबे समय तक रोक के रखा। अरबों के इन्वेजन को चालुक्य डायनेस्टी और इस गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी ने काफ़ी लंबे समय तक रोक के रखा। इसीलिए आने वाले समय पे आप देखते हैं कि अरब की तरफ से इन्वेजन इतने नहीं हो पाए और अरब जो है भारत के ऊपर अपना राजनीतिक पकड़ नहीं बैठा पाए, बल्कि अफगानिस्तान की तरफ से जो रूलर्स आए, चाहे वो आप देखते हैं गजनवी हो, गजनवी ने तो चलो इन्वेजन किया और वो लूट मार करके चला जाता था, फिर वो चाहे मोहम्मद गोरी हो, है ना, ग्यारहवीं शताब्दी में, उसके बाद चाहे मुगल हों, वो अफगानिस्तान की तरफ से आए हैं। लेकिन इन्होंने 200-300 सालों तक जो गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी और चालुक्य डायनेस्टी थी उन्होंने उनको रोक के रखा और उनको भारत की तरफ डोमिनेट करने नहीं दिया। तो 8वीं शताब्दी से 11वीं शताब्दी तक तकरीबन 400 सालों तक इस डायनेस्टी ने नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर के ऊपर रूल किया है, नॉर्दर्न इंडिया और वेस्टर्न इंडिया के ऊपर रूल किया है। उसके बाद कन्नौज ट्रायंगल वॉर्स की बात करते हैं। कन्नौज ट्रायंगल वॉर मैं आपको यहाँ मैप में दिखा देता हूँ, ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा। ये गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी है, ये पाल डायनेस्टी है, बंगाल से मेनली इनका हब था, बंगाल से बिलोंग करते थे। ये राष्ट्रकूट डायनेस्टी है। तो गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट के बीच में कन्नौज को कंट्रोल करने के लिए, कन्नौज को अपना एक तरह से हब बनाने के लिए, उसके ऊपर अपना रूल इस्टेब्लिश करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए कॉन्फ्लिक्ट होते थे, लड़ाइयाँ चलती थी। और 8वीं 9वीं शताब्दी में ये खूब लड़ाइयाँ हुई। इसको त्रिपार्टाइल स्ट्रगल कहते हैं या कन्नौज ट्रायंगल वॉर्स कहा जाता है कि कन्नौज को कौन कंट्रोल करेगा। वो इस देश का एकदम उस टाइम का सबसे ताकतवर राजा माना जाता था। तो प्रतिहार डायनेस्टी ने अंततः इसमें जीत हासिल करी एक लंबे समय तक और उसको अपने कंट्रोल में लिया। इवन कन्नौज को इन्होंने अपनी राजधानी तक बना लिया था जब मिहिर भोज राजा थे। सामान्यतः कोई भी शासक जो है वो एक, एक डिस्प्यूटेड क्षेत्र को, एक वॉर जोन को अपनी राजधानी डिक्लेयर नहीं करता, लेकिन इन्होंने किया। इनकी पहली राजधानी उज्जैन हुआ करती थी, है ना, लेकिन बाद में इन्होंने राजधानी कन्नौज बना ली थी। लेकिन उसके बाद एक समय आया जब इनके हाथ से कन्नौज भी निकल गया, गुजरात भी निकल गया और बाद में 11वीं शताब्दी में ये डिक्लाइन भी कर गए। 10वीं शताब्दी के अंत में भी काफ़ी हद तक ये डिक्लाइन कर गए थे। लेकिन इस ट्रिपार्टाइल स्ट्रगल का एक बहुत बड़ा नुकसान भारत को ये हुआ कि इन तीनों ने तो आपस में लड़ाइयाँ लड़ी और तीनों ने एक दूसरे को कमज़ोर भी किया, तीनों की सेनाओं का नुकसान हुआ, इकोनॉमिक लॉस हुए और इसका रिजल्ट ये निकला कि एक पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन हो गया भारत में। और पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन का जो फ़ायदा है वो इस्लामिक इन्वेजन ने उठाया। मिडल ईस्ट की तरफ से जो इस्लामिक इन्वेजन हो रहे थे, अरब की तरफ से हो रहे थे या अफगानिस्तान की तरफ से हो रहे थे, चाहे वो गजनवी के अटैक्स हों जो कि गजनविड एम्पायर से हो रहे थे। इन सभी ने इसका फ़ायदा उठाया और भारत की तरफ इन्होंने लड़ाइयाँ लड़ी, भारत को इन्होंने इन्वेड किया और कई बार इन्होंने लूट खसोट यहाँ पे मचाई। तो उसका फ़ायदा हुआ क्योंकि यहाँ की जो डायनेस्टीज थी वो आपस में लड़ रही थी। ठीक है, अब बात करते हैं जो गुर्जर प्रतिहार dynasty के इंपॉर्टेंट रूलर्स हुए हैं उनकी। इनके जो सबसे पहले प्रोमिनेंट रूलर हुए हैं वो नागभट फर्स्ट हुए हैं, जिनका समय काल माना जाता है तकरीबन 730 से 760 के बीच में, और ये इसके फाउंडर माने जाते हैं, ट्रू फाउंडर माने जाते हैं। ठीक है, हरिचंद्र जो है वो इसके फाउंडर और ट्रू फाउंडर के तौर पे कई बार नागभट्ट को बोल दिया जाता है, कई बार मिहिर भोज को बोल दिया जाता है, लेकिन मिहिर भोज से पहले नागभट्ट, नागभट्ट सेकंड, वर्जराज ये अच्छे शासक रहे हैं, तो इनको फाउंडर की तरह देखा जाना चाहिए, अच्छे रूलर्स की तरह देखते हैं इनको। ये एक प्रोमिनेंट रूलर थे Pratihara dynasty के, और इन्होंने गुजरात को, गुजरात से लेकर ग्वालियर तक का जो हिस्सा है वो अपने कंट्रोल में लिया। अरबों से इन्होंने इस क्षेत्र को छीन लिया था वापस। आप जानते हैं कि 712 से लेकर 715 के बीच में जो मोहम्मद बिन कासिम का जो अटैक हुआ था दाहिर के समय, राजा दाहिर जब उस समय गुजरात के शासक हुआ करते थे, तो उस समय पूरे गुजरात के नहीं, कुछ क्षेत्र के, तो उसके समय दाहिर हार गए थे और अरबों का कुछ समय के लिए कुछ क्षेत्र के ऊपर रूल हो गया था, सिंध वाले प्रांत की तरफ हो गया था, लेकिन इन्होंने काफ़ी उनकी डोमिनेंस को बैकफुट पे धकेल दिया। और उसके बाद ककुआ, देवराज जो इनके नेफ्यूज थे, उन्होंने इनको एक तरह से सक्सीड किया, लेकिन वो ज़्यादा समय के लिए रूलर नहीं रहे, तो उनकी हम इतनी बात नहीं करेंगे। इन्होंने अरब आर्मी को हराया है, अरबों को। उसके अलावा नागभट्ट को भी जो राष्ट्रकूट रूलर थे ध्रुव, उन्होंने हराया था। जो त्रिपाटाइल्स होने लग गया था, इनके बीच में लड़ाइयाँ होने लग गई थी। सिर्फ त्रिपाटाइल ही नहीं, उसके अलावा और भी संघर्ष आपस में तो चल ही रहे थे, जिनकी सीमाएं आपस में लगती थी। तो इधर राष्ट्रकूट और राष्ट्र गुर्जर प्रतिहार के बीच में बाउंड्रीज लगती थी, तो आपस में लड़ाइयाँ होती थी। तो ध्रुव ने तो नागभट्ट फर्स्ट को हरा दिया था। उसके बाद आगे क्या हुआ, अगले शासक जो इंपॉर्टेंट रूलर हुए हैं वो 780 से 800 के बीच में रहे हैं, वत्सराज। वत्सराज ने अपनी राजधानी उज्जैन को बनाया, उज्जैन इनके लिए इंपॉर्टेंट जगह थी। और उसके बाद इन्होंने कन्नौज वाला जो क्षेत्र है, सेंट्रल राजपुताना वाला जो हिस्सा है, मतलब राजस्थान वाला हिस्सा, दोआब रीजन, गंगा जमुना जो दोआब क्षेत्र है उसको, और गंगा जमुना वैली को इन्होंने अपने कंट्रोल में लिया। काफ़ी सारे कॉन्क्वेस्ट किए यहाँ पे, छोटे मोटे जो शासक थे उनको हराया और इन्होंने काफ़ी लड़ाइयाँ लड़के अपना जो शासनकाल, जो साम्राज्य है उसका विस्तार किया। ठीक है, नागभट्ट सेकंड ने इनको सक्सीड किया, 800 से लेकर 833 तक इन्होंने रूल किया और इन्होंने आगे चल के कॉन्क्वेस्ट की पॉलिसीज़ और एक्सटेंशन की पॉलिसीज़ को बढ़ाया और इन्होंने आंध्रा, सैन द्वारा, विदर्भ, कलिंग, इन सभी क्षेत्रों को जीता और यहाँ पे इनको लड़ाइयों में हराया, चाहे वो पाल डायनेस्टी हो यहाँ पे, चाहे राष्ट्रकूट डायनेस्टी हो, उनके साथ भी लड़ाइयाँ लड़ी। उसके अलावा मत्स्याज को इन्होंने नॉर्थ में हराया।
वटसाज को इन्होंने ईस्ट में हराया, तरुकाज को इन्होंने जो मुस्लिम थे वेस्ट में अरब्स की तरफ उनको हराया। तो इन्होंने भी शासनकाल के समय काफ़ी जो है साम्राज्य का विस्तार किया है। उसके बाद आते हैं हमारे हीरो इस वीडियो के, जिनके बारे में हम पढ़ रहे हैं, सम्राट मिहिर भोज। सम्राट मिहिर भोज इस डायनेस्टी के सबसे ग्रेटेस्ट शासक, सबसे महानतम एम्परर माने जाते हैं और इनके दौर में एक गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी का ग्लोरियस पीरियड शुरू होता है। और मिहिर भोज ने 836 में अपनी सत्ता को संभाला था। उसके बाद तकरीबन 50 साल, उनचास साल समय माना जाता है, कई जगह 46 साल भी लिखा जाता है, उस इतने साल में तक इन्होंने रूल किया। तो इतना ही लंबे समय तक अगर कोई शासक रूल करेगा तो उसका भारत के इतिहास में एक काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान बन जाता है। इन्होंने पावर को कंसोलिडेट किया, अपने साम्राज्य को विस्तार करने के लिए अपनी सेना को बड़ा किया और इन्हों जो भी इनहेरिटेंस से मिला था अपने पूर्वजों से उसको इन्होंने बढ़ाया और गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी अपने प्रोस्पेरिटी के चरम पे थी इनके समय पे। इनके पास अच्छी वेल्थ थी, अच्छा बड़ा साम्राज्य था और लोग जो हैं इनका सम्मान करते थे और इनके दुश्मन इनसे डरते थे। इन्होंने कन्नौज को अपनी राजधानी बना लिया, कन्नौज को जीत लिया। हालांकि कन्नौज का जीतने का काम जो है इनसे पहले जो नागभट सेकंड हुए उनके समय हो गया था, कन्नौज को उन्होंने कंट्रोल में ले लिया था, लेकिन इसके बाद इन्होंने उसको राजधानी बनाया और उसके बाद पालाज उसको वापस नहीं ले पाए, राजपूत इनके समय इतना ताकतवर नहीं हो पाया, इनके सामने नहीं दबदबा दिखा पाया। तो इन्होंने जिस समय रूल किया उस समय पाल और राजपूत के ऊपर इन्होंने अपनी डोमिनेंस रखी और उनको जीतने नहीं दिया। बरहा कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन में इनके बारे में मेंशन है और इनके जो मिलिट्री कैंपेन्स हुए उनके बारे में। ये विष्णु के उपासक थे, भगवान विष्णु के उपासक थे। हिंदुइज्म में आप जानते हैं वैष्णविज्म भी एक ब्रांच है, विष्णु जैसे शैविज्म है, वैष्णविज्म है, तो विष्णु धर्म वैष्णविज्म को फॉलो करते थे। आदि वराह का इन्होंने टाइटल लिया था। आदि वराह जो भगवान विष्णु के तीसरे अवतार थे, वराह अवतार, उन्होंने जब पृथ्वी को बचाया था, एक कहानी है आपको पता होगा वराह अवतार की, एक दैत्य ने पृथ्वी को कंट्रोल में लेकर उसको मतलब छुपा दिया था, पृथ्वी को ही छुपा दिया था, मतलब पूरी धरती को छुपा दिया था, ऐसी कहानी है। और उस समय भगवान विष्णु ने अवतार लिया और वराह का अवतार लिया। उनका फेस जो है, उनका जो चेहरा है वो वराह का था, और उनकी जो बॉडी थी वो ह्यूमन शेप में थी और उन्होंने उस दैत्य को हरा के पृथ्वी को बचाया था। और ये शिव के वैष्णव धर्म को मानते थे, तो उन्होंने आदि वराह का टाइटल लिया। अरब के जो सिंध से जो अरब थे और चांडाल्स थे, उसके अलावा कालाचूरीज थे, इन सभी ने इनकी सुप्रीमेसी को स्वीकार किया। सभी को इन्होंने लड़ाइयों में हराया था, तो ये मानते थे कि इनके सामने हम नहीं लड़ सकते। और उस समय जो पथि प्रतिहार डायनेस्टी थी, उस समय अरबों की तरफ से कहा गया, अरब जो राइटर्स थे उन्होंने कहा कि इनके पास इंडिया की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट कैवलरी है और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फोर्स है उस दौर की, तो इनके सामने आसानी से लड़ना आसान नहीं है और इनको हराना तो बहुत ही मुश्किल था उस दौर में। किंग बोरा नाम से इनको टाइटल दिया था अरब ट्रेवलर्स ने, किंग बोरा नाम से इनको टाइटल दिया। तो इन्होंने इनको गुज्जर किंग कहा। गुज्जर किंग क्यों कहा है? जो अरब ट्रेवलर्स हैं उन्होंने ज़्यादातर इनको गुज्जर किंग कहा।
और उसके ऊपर ही डिबेट है। कई लोग कहते हैं कि नहीं, उन अरब जो रूलर जो आए, सुलेमान जैसे यहाँ पे ट्रेवलर आए, उन्होंने जब इनको गुज्जर किंग कहा है तो गुज्जर ही हैं। लेकिन कई इतिहासकारों का ये मानना है कि अरब ट्रेवलर्स ने जो कहा है वो इस एरिया के लिए कहा है, जियोग्राफिकल टर्म के तौर पे कहा है। अब आप उस चीज़ को किस तरह से स्वीकार करना चाहते हैं वो आपकी चॉइस है, क्योंकि इसके ऊपर मैं किसी कंक्लूजन के ऊपर आपको नहीं पहुंचाना चाहूँगा कि राजपूत थे कि गुज्जर थे, वो आप अपने हिसाब से उसको देख सकते हैं। और इस चीज़ में कुछ ज़्यादा कुछ रखा भी नहीं है कि उनकी जाति क्या थी, वो हमारे शासक थे इस क्षेत्र के, तो उस शासनकाल में उन्होंने क्या कुछ किया वो जानना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आदि वराह के उनके जो सिक्के मिले हैं उनके ऊपर भी वराह के जो हैं वो मिली हैं, खुदाई मिली है, जिससे देखने को मिलता है कि वो विष्णु के उपासक थे और उन्होंने इनको काफ़ी प्रचलन में लाए इस तरीके के सिक्के और ये सब। उनका जो एक्सटेंशन था उनके साम्राज्य का, वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि साउथ में नर्मदा नदी तक, उत्तर में नॉर्थ वेस्ट में सतलज नदी तक, बंगाल की तरफ ईस्ट में, उसके अलावा हिमालय की तरफ यहाँ तक इनका साम्राज्य फैला हुआ था और उत्तर प्रदेश तक फैला हुआ था। तो ये हम मैप में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, काफ़ी बड़ा साम्राज्य था, अपने पीक पे था। पाल डायनेस्टी को तो इन्होंने बहुत पीछे तक बैकफुट पे धकेल दिया था और पाल डायनेस्टी उस समय वीक भी पड़ गई थी। स्कंद पुराण में भी इनके बारे में मेंशन होता है, एक सेक्शन उनके बारे में भी है, प्रभास सेक्शन जो है स्कंद गुप्त स्कंद पुराण का, उसमें भी इनके बारे में चर्चा है, मिहिर भोज के बारे में किस तरीके का इनका शासन था। तकरीबन 50 साल तक, उनचास साल तक शासन करने के बाद इन्होंने अपने बेटे महेंद्र पाल को अपनी राजगद्दी संभाल कर ये फॉरेस्ट की तरफ चले गए, संन्यास इन्होंने ग्रहण कर लिया। आप जानते हैं कि जो चार आश्रम होते हैं, वन ब्रह्मचारी आश्रम, गृहस्थ आश्रम, उसके बाद वानप्रस्थ आश्रम और उसके बाद संन्यास आश्रम। तो कई लोग जो पहले पुराने राजा थे उन्होंने इस चीज़ को स्वीकार भी किया और इनमें से एक ये भी थे, इन्होंने ये जाके पचास साल शासन करने के बाद अपने बेटे महेंद्र पाल को शासन संभाल दिया। ये इनके बारे में हो गया। इनके बाद के जो रूलर्स हैं थोड़ा उनके बारे में भी जान लेते हैं ताकि प्रतिहार डायनेस्टी आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो उनके बाद महेंद्रपाल आते हैं जो आठ सौ पचासी से नौ सौ दस के बीच में रूल करते हैं और इनके समय इनका शासन बड़ा था, काफ़ी बड़ा था। इनके पिता ने इनको बड़ा शासन दिया था और वो शासन पे रूल कर भी रहे थे। महाराजा अधिराज ऑफ आर्यावर्त का इन्होंने टाइटल लिया था, काफ़ी बड़ा टाइटल है महाराजा अधिराज, मतलब राजाओं के राजा, राजाओं के महाराज, और आर्यावर्त भारत का प्राचीन नाम है, तो महाराजा अधिराज ऑफ आर्यावर्त का टाइटल इन्होंने लिया था। राजेश राजा शेखर जो हैं एक इनके कवि हुए हैं, काफ़ी बड़े पोएट हुए थे, वो इनके राज दरबारी कवि थे। उसके बाद महिपाल फर्स्ट इनके एक राजा हुए 913 से 944 के बीच में। इनके समय पे गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी फॉल करने लग गई थी। जब कन्नौज जो सिटी थी, कन्नौज जो इनकी राजधानी थी, दूसरी राजधानी जिसको बनाया था, उसको भी डिस्ट्रॉय कर दिया गया। इंद्र थर्ड जो राष्ट्रकूट डायनेस्टी के रूलर थे उन्होंने इनको हरा दिया था लड़ाई में, और उसके बाद राष्ट्रकूट जो डायनेस्टी थी उसने गुजरात वाले क्षेत्र को भी अपने कंट्रोल में ले लिया और ये जो डायनेस्टी है प्रतिहार डायनेस्टी वो पतन की तरफ जाने लग गई। ठीक है, उसके बाद आगे राज्यपाल नाम के एक और शासक हुए 960 से 1018 के बीच में। राज्यपाल अभी तो देखिए पद होता है राज्यपाल का, वो गवर्नर होते हैं राज्य के, नहीं वो नहीं है, ये नाम है राज्यपाल। तो ये रा-, जब राजा हुए तो कृष्ण तृतीय जो हुए थे राष्ट्रकूट किंगडम के राजा, उन्होंने राज्यपाल को हराया और कन्नौज को पूरी तरह से कंट्रोल में ले लिया। और उस समय ये जो ट्रिपार्टाइल स्ट्रगल था तीनों किंगडम्स के बीच में, पाल और राष्ट्रकूट, प्रतिहार, उसकी वजह से तीनों किंगडम कमज़ोर हो गए थे। और उसका फ़ायदा किसने उठाया? महमूद गजनवी ने। महमूद गजनवी ने भारत की तरफ काफ़ी अटैक किए हैं, आपको पता है सत्रह बार आक्रमण किए उसने। उसके सत्रह आक्रमणों के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ उसके वीडियो में। तो इसने गुजरात की तरफ भी अटैक किया। इसने सोमनाथ मंदिर को एक हज़ार छब्बीस में, एक हज़ार चौबीस में इस समय जब गुजरात की तरफ अटैक किए तो उस समय लूटा था, उसको डिस्ट्रॉय किया था। तो जब इस साइड ये अटैक कर रहा था एक हज़ार चौबीस के बाद, तो ये गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के ऊपर ही तो रूल कर रहा था, अटैक कर रहा था। तो इसने इन्वेजन किए उस समय और उसके इन्वेजन्स की वजह से साम्राज्य और भी कमज़ोर हो गया। और इसके समय के समय because of this they had to fly for battlefield, जब ये गजनवी के समय अटैक हुआ तब। और उसके बाद चंदेला ने, विद्याधर चंदेला ने राज्यपाल की भी हत्या कर दी थी। तो ये वो दौर था जब पतन की तरफ था और यशपाल इसके लास्ट शासक हुए हैं गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के। इन्होंने एक हज़ार चौबीस से एक हज़ार छत्तीस तक रूल किया। एक हज़ार चौबीस वही दौर जब गजनवी यहाँ पर अटैक कर रहा था उस समय शासक बने थे। इनके हाथ से फिर ये सत्ता जो है वो धीरे धीरे चली गई। उसके बाद जब ये साम्राज्य हो गया तो कई हिस्सों में बट गया और आगे चल के चौहान, पंवार और चालुक्याज जो हैं उनके हाथ में ये शासन चला गया। गजनवी के अटैक्स जब हो रहे थे उस समय शासन चला गया। तो सोलंकी, परमार, चौहान, चंदेलाज, कालाचूरी, ये जो हैं ये सब दिख रहे हैं आपको। ये चंदेलाज, कालाचूरी, इन्होंने सभी ने सुप्रीमेसी स्वीकार कर रखी थी जब मिहिर भोज शासक थे, लेकिन उसके बाद सब आज़ाद हो गए। अब कई बार तो गुज्जर कम्युनिटी के लोग जो हैं वो चौहान राजाओं को भी अपना एक तरह से अपना शासक बोलते हैं, राजपूत उनको अपना क्लेम करते हैं। लेकिन ये जो डायनेस्टी थी गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी, उसके बाद से देखिए दो इतिहासकारों के मत हैं। एक तो कई तो ऐसे भी कह देते हैं कि गुज्जरों के ही आगे चल के जो हैं राजपूत बने। कुछ कुछ इतिहासकारों का ऐसा मानना है कि गुज्जर, जाट, इन सभी से राजपूत निकले और इस अरावली से विंध्याचल के बीच में जो शासन करते थे उनको राजपूत कहा जाने लगा। लेकिन इस क्लेम को कई लोग स्वीकार नहीं भी करते हैं, तो वो एक चीज़ है। और उसके बाद ये सब डायनेस्टीज यहाँ पे स्टैब्लिश हो गई। इधर गजनवी का साम्राज्य था, गजनवी भारत के ऊपर रूल इस्टेब्लिश नहीं कर पाया था ज़्यादा समय, वो यहाँ पे अटैक करता था, लूट कसोट ज़्यादा करता था। और ये चालुक्यस थे, चालुक्यों ने भी वेस्टर्न फ्रंट से अरबों के इन्वेजन्स को कई बार बचाया है, उन्होंने इस चीज़ को प्रोटेक्ट करके रखा है। तो ये थे मिहिर भोज। मिहिर भोज के शासनकाल के बारे में, उनके बारे में आपको अप्रोप्रिएट जानकारी मिली होगी, मैं यही उम्मीद करता हूँ। जितना मैंने अध्ययन किया, जितना मुझे समझ में आया उनके बारे में, वो मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया।
होपफुली आप इस चीज़ से खुश होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। साथ ही Success Plus Academy की एप्लीकेशन ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पे आपको इन वीडियोस की पीडीएफ मिल जाएंगी, इनसे रिलेटेड और वीडियो लेक्चर्स भी मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट्स में आपको चीज़ें बहुत अच्छे से मिल जाएंगी यहाँ पे। साथ ही आप Success Plus Academy के जो प्रीमियम कोर्सेज हैं उनको भी परचेस कर सकते हैं बहुत अप्रोप्रिएट प्राइस में। यहाँ पे चैट सेक्शन के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी सजेशन हो, उसका मोस्ट वेलकम है, मैं आपको बिल्कुल रिप्लाई करूँगा। और अगर आप प्रीमियम कोर्सेज खरीदते हैं तो उनको आपको सारी चीज़ें आपको मुहैया कराई जाएंगी, वीडियो लेक्चर्स, उनसे रिलेटेड नोट्स, उनसे रिलेटेड टेस्ट, ताकि आप अपना आकलन भी कर सकें, ठीक है। और Instagram से आप जुड़ते हैं तो यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेटिव रील्स मिलेंगी, जो आप चीज़ों का अध्ययन कर सकें और आपके नॉलेज में इजाफा हो सके। ये हम निरंतर कोशिश करते हैं। So thank you so much for watching this video. Have a good day. See you next class.